शिरी गुरु अर्जन दे महराज जी दे शिरी अमर सर साहिब इखे दर्शन करना रहे है और उनानू सत्गुरु जी बहुती बक्षिशां पर याउप देश अपने दरों बक्षिश कर रहे हन आप संगता मन बिर्ती नू अकागर करके बहुती प्रेम दे नाल सत्गुरां दे गुर ते हास दी कथा सर्वन करो सातनाम शिरी वाहे गुरु साहिब जी दोहरा शिरी सात्गुर एक देन थेरे शिरोमनी सचे सत्गुरु तन शिरी गुरु अर्जन देव सचे पात्षा महराज जी दिवान विच सुवाइमान हो के गुरु का बाग जित्थे अस्थान है जिस अस्थान अज आप्पा मंजी साहिब दिवान हाल वजों जान देहा एस दिवान हाल देनाली संगे मरमर्दा मंजी साहिब बड़ा सुदर सुवाइमान है संगे मरमर्दी पाल की है इत्वे सद्गुरु जी दीवान सजाया कर देया के बड़ा सुंदर बाग लगया हम्दा सी सारियां संगताने बाग बिट बैठ के सद्गुरु जी दे मखार बिंतों आप परम्प वित्रोप देश सर्बन कर दियां सान एस अस्थान नों पहला गुरु का बाग आख्या जन्दा सी अज तान शिरी गुरु रामदा साब जी दे लंगर दे और सिरी हरमंदर साब जी नों स्रामा बाले पास्यों जिड़ा रा जन्दा है उस रस्ते तो पहला पाव लंगरतों और उस रस्ते दे विचकार उस भाग दी निशानी पंत दी महान संस्था शुरोमनी गुर्द्वारा प्रवंद कमेटी ने उस नू ज्योंदा तियों रख के संबालया हुया है संगतां दी दर्शना वास्ते और उत्ते थोड़ा बगिच्चा भी लगा हुया बड़ा निर्मल हरा हरा बहुत ही कोमल का भी लगा हुया है ओ सारी गुरू के बाग दी निशानी बज़ों ए जगा अज भी अतिहास्क तौरते संबाली होई है और ओन वाले समय विच भी ए संबाली रहनी चाहिए तांके सं संहतानू एस गल्दी जयात रहे के इस ग्रूड नू केडी जगावज़्ों संघतान जान दिया हन। के गुरू का बाग केड़ा सी जथे बैठके स्थ्टवू ढ़ी संघतानू दिदार देया कर देशन। सो एस गुरू के बाग मंधी साहिब ते, सद्गुरु मारा डीदा सुंदर दीवान लगा हुया है, और पावन संग असनुते सद्गुरु डी सजे हुए हाना, संगत दर्सत आए, चारेद सामात उत्तर दखन पूर्वतों संगता, आके दूर दर्शन कर रही आहाना, सिखत लोका नाम जे सद्गुरु अर्जन देव जी दा महान सिख है, ये सदा नाम पाईत लोका है, ये सद्गुरु डी दर्शन करन वास्ते घजनी तों, बड़ी दूरों चल के आया संगत जी, गजनी दा नाम ता तुसी सारे ने सुनेया है, के गजनी दे वेच्च हिंद दियां जोका शिर्गुरु अर्जन देव जी दा महान सिख करके, लेके जान देता गजनी दे बजारां वेच्च टके टके नलेके के सुन्दर लड़कीन वेच दन देशन, मुगला कोले, पठाना कोले, सो बड़ा जुलम होया, साथ संग जी एस तरती दे उत्ते, एता गुरु के खाल से नू, कलंगी तर पार्था तानुक्षिरी गुरु गोविन संग साब जीने बल बक्षिया, ताक्त बक्षि, समरत्था बक्षि, जिनाने एड़े वड़े जर्वानया नाल, अपनियां फौलादी शातियां दे नाल साथ संग जी, मुठी पर खाल सा मकाबला करदा रहा, और एस देश दी इज्जत नू, एस देश दी पात आबरो नू, बापस ले लेके आउदा रहाते उना दे करामिच सही सलामत, सुरख्यत बाइज्जत नू पचाया करदा, एक हाल से दे परुपकार हन, एक हाल से दी बहुत बड़ी कुर्बनी है, ये सकरके ओ गजनी दा नाम बड़ा प्रसिद है सदे इतिहास विच, एप आई त लोकाई दी ओस गजनी शेहर विच हों, सद्गुरु जी दे चर्ना विच आए हाना, सब तो पहला सद्गुरान दे चर्ना ते अपना मस्त कला के, बड़े अद्ब नाळ, सद्गुरान नु मत्था टेक्या नमश्कार कीती है, चाओ पई हाथ जोर तेने अर्ज गुजारी, पाइत लोकाई दी ने हाथ जोड़ के, शिरी गुरु अर्जन देव जी दे चर्ना विच बेंती कीती अपने बल्लों, मैं आयो प्रावशर्न तुमारी, जिस्ते मेरो हुए कल्यान, जिस करके मेरी कल्यान मुक्ती हो जाए, जमन मर्न मेरा कट्या जाए, जोग लोकन मह अनान्द महाना, मारायर दोन्यों लोकाई विच, कल्यी मुक्ती मल जाए उदे नलकाम नी साउर्ना, मारायर प्रलोक विच भी मेरी रख्या करेो, प्रलोक विच भी मेरा जमन मर्न मेट के, जमा तु हत दे के, मेरी रख्या करो, मिनु मुक्ती दा अनन्द ब जो सुखनित दे वर्तों दे वे चाउन वाले हैं, येस करके इना सुखान दी भी, दोन्नों लोकां दे सुख बक्षश करो। आस मुझ को दी जाए उपदेश। येहुजा उपदेश देओ के दोन्ना लोकां विची मेनू अनन्द प्रापत होवे सुख मिले। जेस उपदेश नू सुनके फेर अगे कमा के तार्न करके मेरे सारे नास होड़न जिनने भी पाप हन, जिनने भी दुख संक्ट हन सारे यांदा नास होड़ाए। सुन साथ गुर कर दया सुनाई। ओस हमें साथ गुरु जिने सुन करके अपने पाबन पवित्र मुखार बिंतों द्यालता करके बक्षिश दे का रविचा के पाइत लोका जिनू अपदेश दिता। साथ नाम सो रहो लेव लाई। ये गुर सिख जो नाम गुरु का रविच्चों मिड़दा है। ओस नाम नू प्राप्त करके अपनी सुर्त अपना तेहान अपनी लेव। अठे पहर नाम विच वाहि गुरु नाम विच मूल मंतर विच बाणी विच सिमर्न विच अपनी लेव जोड के रखनी है। उठत बैठते आवत जाते। उठ देयां बैठ देयां आउंदेयां जांदेयां। सिमर्न त्या त्यागो दिन राते। सिमर्न करना नहीं चड़ना। ये जुगती दसी है तरीका दसेया। के विचेश ताउरते तनी तू नाम जब सगदा कठन किर्थ भी करनी है पर सुखेन सादन दादे हां के जदो उठें ओदों भी वाहिगरू जदो बैठना ओदों भी वाहिगरू जदों रस्ते चाउना जाना ओदों भी सिमर्न करना इस करके दिन रात वाहिगरू नू चेते रखना परमेशर नू कदे पुलना ने वाहिगर तो कदे बेमुख नी होना परमेशुर पाने को माना जो वाहिगरु दी रजा होवे उनू सत करके मनना है परमेशर ते कदे शंका नी करनी परमेशर ते कदे रोस नी करना ते वाहिगरु परमेशर नू कदे दोश नी देना येश करके उदे पाने नूदी रजानू सत करके मनना है भर्को पली करह इम आजान ये जान के के जो परमेशर करदा है मेरे पलेली करदा येश विच परसन रहना अनांद रहना है दूश अरोप हो कोई न प्रभ मैं और परमेशर विच कोई दोश नहीं लोना साड़ा जीवन के हुजा है चंगा हुंदा था आपा बड़े हुमें विच हुब हुब के गला आख देया मैं कीता, मैं कीता जिमें बकरी मैं मैं कर दी अदन बंदा मैं मैं कर दा फिर ते जे कोई अपनी मर्जीदे उल्ट हो जाए रबने साड़ा आखा दता रबने यसान अदका देता तकलीफ देता साड़ा ता कोई दोश ही नी सी रबने सानु बे गुनाहा नूह ही मारदता रबनू ही बरा पला खन लगड़न महरा के भाई परमेश्षर वच going DOSH नी देना collecting कि गुर्बानी दा फुर्मान है ददा दोस न देव किस है दोस करमा अपनिया जो मैं किया सो मैं पाया दोस न दिद्या अबर जना साड़े करमा दोस है संगत जी साड़ी एक जनमदीता करमा दी खेड नीना है पतनी पिछले जनमा दे वेच असी केडे पाप किते हुंदे है जीना दा फाले एक जीवन नहीं पोग पाउंदा एक बजुरुग एनी दावलत कमाउंदा क्योदी एक पीडी नी वर्त सकती तो प स्पीडियां तो नी मुखदा तीजी तो नी चौथी तो नी दाथ स्पीडियां ताक वो अपने बिजुरुगांदी कमाई नू वर्त दे है खांदे है पोग दे है पुंट दे है एसे तरह करमा दाख जनना है पतनी केडे करम दिच केडा गुना होया वोस दा जरूरी फाल वे नहीं कैसी पिछले जननम वची पोग लेया वोदा अपाल असानु पता ने करेडे करे जननम वच पो गुना पहनदा यहनु संचत करमा दा खजनना केहा जननन है जडे यither करम सडे संचत होया कध ते जडे हुन कर रहेयं यहए संचत होया अब गधे तो ये Health行 कर रहें कदे दोख आई जन्दे है जे पाप किते है, बुरे कर्म किते है, जे चंगे किते है, फिर उनने समेली अगे के सोख आई जन्दे है, परमेशर किसे नू दोख नहीं दन्दा, परमेशर किसे दा बुरा नहीं करदा, ये सादे कर्मा करके सानू दोख मिल दे है, माडे कर्मा कर करके पापां करके दुख मिल देया, संक्त मिल देया, चंगे नेक पुन दे कर्म किते होन, पुन कर्म किते होई होन, फिर सोख मिल जान देया, संक्त जी, एस करके कर्मां दी सारी खेड है, हां गुरु विच एस मरत्था है, गुरु साब नुए अदकार है, के गुरु साब मा कर्मानू कटन दी शक्ति रख दे होर किसे वेचे तागत नी गुर का सब्द काट कोट कर्म गुरु दा अपदेश गुरु दी सिख्या सुनके जे कमाल ये ता अर्न कर लिये ता करोडा ही माडे कर्म जेडे है जिना दा फ़ल दुखां विच मिलदा उ कट्या जन्दा माराज ओ कर्मा दा दुख पापां दा जेडे पाप कमाये उन दा फ़ल पो गुनतो सिखनू बचालें दे है वो दा फ़ल नी लगन दंदे नू काट दंदे है नास कर दंदे है ये गुरु सासु बिच शक्ति है गुरु साब दाम दाय अधकाहर है इस करके पाई मार अरकेंदे भी कदे भी प्रमेशर ते दोश नी रोपना प्रमेशर ते तोम तानी लोणियां के साधे कर्मा दाई दोख सुख है जो ब्यापक नब की समसाब मैं देडा मेरा भाहिगरु अकास दी तरह सारे ब्यापक है परिपूर ने कोई ऐसी जगानी जित्वे प्रमेशर दा वासा नी है तन हंता को ताज अभियास तन दी हंता नू त्यागन दा अभियास करना ए मन दे विच्चों दूर करनी है जिडी हम है सने सने लख रूप प्रकाश औरे नाम नल सेवा नल दूर हुंदी है जमें जमें हंकता दूर होएगी नाम दा वै आस रहेगा वाहिगरू दी रजाविच पर सन चलेगा ते अंदर फेर हॉली हॉली अपने आत्म सुरूप दा प्रकाश हुना शुरू हो जाएगा प्रकाश हो जन्दा लो लगन लग जन्दिया हॉली हॉली जिमें पहला अकाश विच लो आउंदी है फिर दिन चड़ जन्दा फिर एन सूर्ज चड़ के साथ संग जी चारे पास से प्रकाश ही प्रकाश कर दन्दा येस करके वाहि गुरू दा नाम सेजे सेजे हिर्दे देविच कोर सिख दे अपनी लोज गादन्दा क्योंके मान विच्चों फिर साथ संग जी दोष्ट दूर होने शुरू हो जन्दे है ते सजे सजे मान नाम विच जोड़ लग जन्दा फिर प्रकाश की होना होली होली फिर मान टिकन लग जन्दा टिके होए मान नू अनांदा होन लग जन्दा फिर ज़नों पूरी एन गुरु साब जी दी किरपा हो जन्दी है फिर चारे पासे परमेशर दे प्रकाश दे दर्शन भी गुरुम खानू हो जन्दी है ओ किसे भी रूप दे वेच अपो अपनी कमाई है अपो अपना सादन है अपो अपनी कर्म गती है फिर उमें मारा साभ जी दे, ओ जलबे, ओ कौतक गुर्म खानू सचे पाथशा, आप ही किर्पा करके अगे तो गे, करादन दे जिन आते बक्षिश करनी हुं दी है, जिन आनू तारना हुं दा, जिन आदा पला करना हुं दा, उना नू निश्चा बनाउन वास थे, उना दा पुर्पुसपरोसा हुर कैम करन वास थे, माराज रस्ता दखादन दे है, किर्पा करदन दे है, हुं सज्चे सज्चे आत्मस रूप दा, घर्दे विच केंदे पाई परकाश हो जाएगा, और अगला बचन मारा केंदे पाई, एहिंसक जीवन, हिंसा नी करनी, जीवनी मार करने कदे भूल कि वी दया बाला गुणता आरन करके रखना पापी नी बढञना पाव जीवां दा कतल नी करना जीव नी मारने जीवान भार-मार के वड़ वड़ के नीü खाना ईह सक जीवन पाव अपनेअ जीवन देवेच जीव का आतनी कदे वास्ते करना हूँ और सारें ते दया करनी है पामे कोई जीव है पामे कोई मनुख है सब ते दया रखनी है मान वेच किसको नहीं दुखा वो हुईया और किसे दा देल भी नी दखोना सारें दे देल वेच प्रेम बने आ रहे है बहुत कठन है पर किसे दा देल भी नी दखोना तेन तरह दी हंसा साथ संग जी एकता तन करके किसे जीव नू मारना यह भी बहुत बड़ी हिंसा है दूजा मन करके किसे दा बुरा चितवना मन विच बुरा ख्याल लेवना बुराई सूटी जाना ए मन दी हिंसा है, मन दा पाप है और तीजी बानी दी हिंसा है किसे नू कोड़े बचन बोल के अगले दा हिर्दा दुखा देना सबना मन मानक, ठाहन मूल मचांगवा जे तो पिरियादी से कहा उना ठाहे कही दा तान बाबा फरीद साफ जी कहन दे, ऐ बंदे जे तिनू प्यारे प्रमात्मानू मिलन दी से कह इच्छा ना बहुत तीबर तेरी चाना है ता एहो जा कोड़ा बोल ना कदे बोलनी किसे दा दिल ना दुखाई कदे वास्ते वी अधे वीमारक दे किसे दा दिल नहीं दखोऊना है जथा लाब की जै सन्तोषा तो झिना के कुर्ट कमाय वेच चम कर दियां कर दियां दसानोहंदी कर दियांdock कर दियां जिना के नवा लाब हो जाये उनने वेच्छी संतोख रखना एनी सुटना के एनना क मिलेया एनना क्यों नी मिलेया वाहि गुरू ने जथा लाब तथा संतोष्ट जिनना नफा जिनी कमाई किती जिनना के लाब आगया नफा मिल गया उसे विची संतोख रखना तृष्णा अते लाल्च नी करना है तज हो बिकार आद जे रोसा एसे तरह क्रोज आदक वकार आदक डिड़े है एसेड़े सेड़े इनना तयाग करना एस छोट जान ता चंगाई है साथ संग जी बहुत दुखी कर दे है इनना नू होली होली चड़न दा जतन करे एमसात गुरत ले उपदेश यह बड़ा सुंदर उपदेश दता साथ संग जी पाइत लोके नू नहीं कला दता उपदेश यह सानू भी यही उपदेश है पर्थाए साखी महां पुरुख बोल दे संजी सगल जहान जो किसे दे पर्थाए किसे नमित नू किसे प्रजोजन नू किसे नू मारा सचे पाध्षान ने परतीक बना के किसे गुर्सिख देता उपदेश दता उ सारे जहान वास्ते संज जाई है ए गुर्सिख्या कल्य पाइत लोका जी लही नहीं है साड़े लही भी है ए सद्गुर्स अनू भी सुभ सिख्या दे रहे है एस नाल साधी कल्यान होएगी ए उपदेश लहे के पाइत लोका जी ने गमनियों गजनी अपनों देशों देश हुंदा लाका देश वैसे एक देश नू भी कह दंदे है जी में पार्त नू सारे नू हिंदोस्तान अख्या दंदा अमेरका एक देश है कनेडा अंग लैंड छोटे वड़े वक्रे वक्रे नाम है देशां दे वैसे बारां बारां कोदे वेच जिनना लाका होवे उनू भी देश के हादन दा है वकवक दिशामा विच दूर दूर बसन वाले जमें हिंदोस्तान दे बाई सूबे एए इना बाई सूबे आनू वकवक लाके आने विचोन वाले सिखा नू ए अम का सिख फलाने देश विचों आया येश करके साथ संग्दी वक वक नाम हन यू पाई तो लोकारी अपने देश गजनी नू अपने अलाके गजनी नू सत्गुरां तु आगया लेके मुड़ पए मुगल चाकरी तहां करंता मुगल चाकरी करदा है उना अंधी फाउज वेच एक किर्थ करदेया पाई दी वहर अरूद सांगर हनता मुगल चाकरी करदा पाई तो लोकाजी शरीर करके बड़े बली सुंदर डील डॉड़ वाले सन और बड़े फृतिले सन सेंग नूँ हमेशा साथ संगजी फृतिला रहना चाही दा एमीट लड़ जाई तुरेया फिरे देदर नूँ डगपया कदे उदर नूँ डगपया ना सेवा कर सके ना अपना आपी समाल सके ना ही सुटेत रवे उकादा कसाथ संगजी धीवन है एस करके हमेशा आतेयार बृत्यार गुरू के सक्ने चर्दी कला नल रहना उत्षा नल रहना साथान रहना यो पाइत लोकाजी बड़े साथान हर समे तैयार बृत्यारकोई अगैली नी करन वाले सन उना विच सुर्म गती वाले बड़े सम्पूर्न गुन सन एसे करके मुगल जेडाना, वो उनननु जदों विशकार जन्दा अपने नाल लेके जाया करदा। नित रजत पननेत पंचास। और इन उत्ते समेदा हाक में इनना प्रसन सी इनना दी सेवातों, इनना दी नुकरीतों, चाकरीतों, कि झानना नान् शाम्नु पंचार रुपय चांदी दे विजनना दया करदा। वैसे सिखांधी पागत माळा एविच लिखिया के पंचार रुपय रोज दे। इन अनु नुकरी मिल दी सी। परेख्थे पाईसावने दसे अवी पिन्यार रुपए रुजानना देनानु दित्ते जंदेशन सरकार देखदाने विच्छों आयोधत अरे रहत ते सपास और पूरे शस्तर अपने कोले सारे साम के रखदा और जेडे शस्तर खास मुगल सर्दार देवी हुंदे सन चलोन व वि मुगल समेद हाकम होर किसे नू नि पकड़ूंदा वि इन दे कोले इननू दे कर रखदा ये बाहत अधे इत वार जोग उस दे सपाही सन इस करके सारे शस्तर इन दे कोले अपना खदानना शस्त्रां दसले खना समालके रखदा हमेशा चडियो मुगल एक दे उस शिका मुगल एक दिन शिकार करन वास्ते जंगल नू चड़िया है संगत लोका अस असवार पाइत लोका जिवी नाल को डेते चड़के मुगल दे तुरेहन शिकार दे मगर मुगल अगारी म्रेगन पलाई जदो मुगल कने संग ने जंगल बल चले गया न तसाज संग जी अगों मिरगांदी डार जड़ी जंगल विच कार चर दी सी ओ मुगल अनू वेखके शस्तर तारी इना सूर में अनू वेखके मिरगांदी डार डर के अग़े पजतुरी है पीशे लागे तुरांग तवाई यो मुगल ने भी पाईत लोके ने भी इना दे नाल देया ने भी अपने कोडे मगरी डुडाले मिरगांदा शिकार करन वास्ते जबहत लोके कीन सनेर जदो होरता सारे पिछे रहगे शिकार करन दे वक्त पाईत लोका जदो अग्य कोडा दडा के गया न ता एक शिकार करन वाले जीव दे जदो नेडे टुके आपाईत लोका वेख्या मेरे शिकार दे नेडे कोडा पौँच गया कोडे बिलकुल नजदी कपड गया है वेख्या के शिकार मेरी मेरे निशाने दे बिलकुल अग्या है पाः मेरे निशाने तो हुन चोक नी सगदा कि ते जा नी सगदा पाज नी सगदा मेरी मार थल्ले है ओसे वक्त में आन विच्चों साथ संग जी खडग खडग शस्त्रां दे जिना संगा नूं ग्यान है उना नूं पता खडगदा जिड़ा फाल चोड़ा ते बहुत तिखा ते बड़ा सुंदर होया करदा यों हर समय को शस्तर दी वर्तों नी जंगा जुद्धां विच्चों दी वक्वक शस्तर दी वर्तों की ती जंदी है सो उस वक्त पाइत लोके ने बड़ा तिखा खडग इनू तलवार नी अपा कह सकदे सिरी साब नी कह सकदे म्यान विच्चों पाइत लोका जी ने अपना तिखा खडग कड़िया और एन मार्थले वेख के शिकारनू उसे वगत पाइत लोकाजी ने जोर दी अपना शस्तर खडग शिकार दे उते चलाया मरिगनी गर्ब दुद्दा कर डारा इनना बली सी पाइत लोकाजी दे डौलयां वेच इनना बल सी नी तागत सी एकको वार करके साथ संग जी डेडी मिर्गनी हरनी सी ना हरनी ओदे दो टोटे कर दते एनना बल सी साथ संग जी शरीर दे वेच ताउन कोडों नी आयां शरीर दे विचकारों तो टोटे पाइसाव ने कर दते एनना जोर दिवार मारे आ जोग अब रख बेच ते गिर परे ओजडी हरनी सी साथ संग जी ओस दे गर्ब विच दो बच्चे सान ओसे वगत ओ दो बच्चे विच्चों निकल के तर्ती ते डग पए ओस दे पेट विच्चों कित क काल में तर्भत मरे ओ जदो मान ता शकार हो गया दो टोटे हो गया ता बच्चे भी थोड़े समय विच तर्फ के पाइत लोके दे वेख दयां वेख दयां ही समने ही मर गए इखत लोके करना ठानी। पाइतलोके ने जदों वेखेया ना, मान विच बहुत ज्यादा दया आई, तरसाया, बहुत पच्चा थाप होया, के एकता मां सी, मिर्गणी सी, हर्णी सी, एकता ओ मारी गई, दो बच्चे उदे मरगे विच्चो निकल के पेट दे, ये वेख के बहुत ही मन विच तरसाया पाइतलोका जीनू, तेकते के अपने कर्म बगानी, ये ही हुंदा साथ संग जी विचारवान जिडे गुर्मक होंदे येन, संगत करन वाले, नाम जपन वाल सेवा करन वाले, असी पुलन हार जीव हैं, साड़े कुड़ों गल्तियां कदम कदम ते हंदियां, पर गल्ती गुना हो के मन विच पष्चा ताप आउना बड़ा लाजमी है, ये पष्चा ताप मन विच आया नी ना, मन विच अप्सोस नी पैदा होया, मन विच दर्द न ऐसी पाबना नी आई के मेरे कुड़ ये वग्या होई, बड़ा गुना होया, पष्चा ताप नी मनने और आपने आप्ठ कीता ता सम्झ लो अजे, असी सिखी तो, गुरु दे ओस असूलां तो बड़ी दूर बैठे हैं, पाब दया नी है साड़े मान विच पाब दया नी पूमल नी है, साड़ा हिर्दा अजे शुद नी है, इदे उत्ते अजे बड़ी पापांदियते कठोर ता इदी मेल जम्मी होई है, गना हुना सुभाबक है, पर पच्चा ताप करनाल साथ संगजी वग्या करनाल, गुरु साब कोड़ों, संगत कोड़ों, पान पयारा बख्षा लए ता मार अज बख्ष दन दे ये, गना हुने ता सुभाबक है, जीव पुलन हारे, पुलन विच किया, सब कोई करता, आप ना पुलन हारे, इस करके पाई तलोके दे मान विच दया भी आई, पच्चा ताप भी बहुत होया, की कहन दे ये, तिरकार है मेरे जी ये दिड़ा मैं कर्म कीता ना, ये चंगा कर्म नी में थू होया, मैं सो पाप अचानक लए, मैं ता जिंदगी जिका दे अज ता कोई पाप नी कीता थी, मैं ता बहुत वड़ा पाप लेलेया, सरते इनना बज़र पाप के तिन जीवां दी हत्या कर दती, एक मिर्गनी मार दिती दो दे बच्चे मार दते, तिनना नू मारन दा पाप एड़ा पारा मैं सिरते लेलेया, एक ते हते तीन मर गए, एक नू मार दा मार दा, तिनना नू मार के बैगया हा, गुर उपदेश करे ओ तब सिमरना, ओ समे गुरू साब जीदा ओ बचन चेते कीता याद कीता, दया करो नहानो जीव गाना, मार रहन के आसी दया रखनी है मान विच्च, कदे जीव नहीं मारने, जीव आंदा कात नहीं करना है, सो मुझ ते नह गयो कमायो, गिंदा एक कोई बचन सी, सारे बचना विच्च, ओ बचन भी मैं नहीं कमा सक्या, गुरू साब दा एक बचन बचन भी नहीं मन्या गया, यह ते दोश अधक मैं पायो, यह मैं बहुत वड़ा गुना कर बेठा हा, शस्तर पास ते अग हो यावे, बंदे कोले शस्तर होन, गुसा आजाए वासविच ना होवे, ता बंदा पापकारी बैठ दा, शस्तर होना वी ते ओसनू सबर नाल समा के रखना, सा संग जी शस्तर जेडे शक्ती दा प्रतीक है, शस्तर कोले होवे ना अंदर जोश होन दा शक्ती उबाले मार दी है, परमाराजी ने ऐसे करके किया, सिख दे अंदर जोश वी जरूरी है, बीरस वी जरूरी है ते होश वी जरूरी है, पाव नकेल पाके रखनी अपने मन्नु, समालके रखना, कोई कदम गल्त ना चुके अदा ये गुषे विच, क्रोध विच आके, क्योंके गुषे दास वांध करोंदरिग वंतन को सुरत वंतन को बदरों करदारों क्रोध केंदा जदो में आउना बंदे देवेच्च, एनना प्या अनक रूपले के आ आजना बंदे देवेच्च, देखन वालयानू अन्ने करदना, सुन वालयानू में बोले करदना, क्रोध दा ऐसा सुमा है, होश रखे, सबर रखे, संकोच, कैन लगा, शस्त्र कोले सी, गुरू दा बचना दा जेना हुक्म सी ओनू टेते दे विच्चों पलादता, ताही म करोना पुन को पकावाएं, केस करके मैं शस्त्री अज तो ता अर्न करना शड़ देना, अज तो बाद शस्त्री नहीं अपने पास रखना, जो तो शस्त्र नहीं होएगा ता मेरे तो कोई धीव हत्या नहीं होवेगी, जित विचार तरवार हटाई, जित विच सोठ के इड केड़ी मैयान विच तलवार जढ खडक शस्त्र सनों सारे पासे करदते, जग काटकी कर गर पाई, अशे करके केया न किरपान पान तारींक रोर पाप तारींक, किरपाण, किरपान दर्थ है, गौ गरीव मजलूम दे उत्ते, दया करने, किरपा करने, तर्स करना, दयालता क करनी एक करपान तार्ण करन देना लग करोणें पाप नास हो जंद यह है गरीव दी मिझलूम दी बालक बिर्द दी निर्दोष दी सब दी रख्या करनी जालम नू डन देना येस करके पाही तोलोके मन विचार करके तलवार कोले रखन तो संकोछ कर ले अपने पास शास्तर नहीं रखदा है कित को दिव से गार राख थी सोई तेक काथ की कर गर पाई की कीता म्यान हो हुई है मुठा भी हो हुई है मुठे विच ना लकड दा फाड तलवार बरगा तियार करके पालेया और जदो एस तरह फुलाद दा जिड़ा शस्तर सी ओ शड़त था बारों हो ही है विच्चों लकड दी तलवार पालेया और किन्नेक देन ओही गड़ विच पाके रखी है व तोते लोके को रखपकुई अपानी लकड दिया ऌठा पाउनिया मारा 2 हुक्म नहीं किते आपाईङ़ आप उण लकड द्यूच पालिये अपानू मारा सावने जो हुक्म किता अपानू मिरना तियार बरतियार पंजाक कारांदे ता और ने सनाद बनाद शस्तर तारी गुरू के खाल से निरना हमेशा वास्ते सो साथ संगेजी ओस वागत पाइत लोके दे नाल कोई वैर करन वाला कोई बन्दा उच्ची पदवीते चले जावयोदे नाल दूसरे बन्दे इर्खा भी करन लग दे है किसे कोले तानबावता आजाए दुझे लोक ऐमी सडी दंदे इर्खा दी अगविच मिलदा तकोष भी नी ना कोई बन्दा तरक्की करदा दुझे ऐमी सडी दानगे सो यह सबा हंदा गुर्मखांदा इसा सबा नी हंदा ओ मारा दाई केंद यही सच्चे पाश्या जे नू तू जमीन जाए दाद चंगी दिती है सुखी वस्दा परवार है इसदा इजे कोले चंगे ओ दे है चंगियां सवारियां सब कुछ है मारा दिता ते रही है ना यह बंदा थुड़ो दे सकदा रबदा ही दिता होया ओ गुर्मख में रबदा शुकराना कर दे यह तो उनू भी दे सकदा सनू भी दे सकदा उदे तो मंगोना वापे दे दूगा तो अनू भी पर मान विच कोई द्वाश ना रखो इर्खा द्वाश तो बटो दिनना बटे है मारा रिकिरपरखन सौत लोके दा एक वेरी सीड को मन वच इर्खा कर दा सी सफरीए दे और भी दोग दे ओ देनू वेह्के वदी कर दोगा होदी देनू वेहरुती दूगा। सो ओ दो दोगे दोप है ओ भी दोगे के यह तो पार दिनू अगोनह सारी स्वारी कोड़ कर चारी करी मुगल टेक जाये मुगल कोले जाके पाई तलोके दी चुगली कर दिती है चुगल बंदे बड़े खतरनाक हुंदे है साथ संग जी इसमान ना दे विच्वी केंदे शेक पादन दे डिड़े चुगल हुंदे है एस करके चुगलने चुगली करदती है जहत लोका बड़ो सपाही कहन लगा तुँ सारे हैं तो वड़ा अपना खास सपाही सूर्मा मर्द अपना रख्यक त लोके नू समझ दा है तेग काठ की राखत पाही तेरी रख्या की करेगा उता गड़ विच लकड़ दी तलवार पाके रखदा जे दे तु एनना विश्वास करदा है लोह मूठ उपर दिखराई कहन दा उत्ते के वे लोह दी मुठ है दखोन वास्ते पलेखा पौन वास्ते तो खा करके उन तेरी की रख्या करेगा उ लह दर्ब को कर चतराई बड़ी चतराई करके तेरे कुण तान पूरा लेंदा पर अमान दारी नाल नी तेरी सेवा नौकरी चाकरी करदा है सुनत मुगलने मान बानि नौकरी को थे मुगलनु बड़ा विश्वास सीट संग्जी तुरकां दे राज वेचह मुगलन दे राज वेचहें एक पासे सौ बमुगल होना-बॉसल्मान TONुर्क होना-एक पासे सेख्ष काजी यदों ज़ड़ता रुत बाह रख थेशन वे केंदे शेक्छ साथ बोल देया है शेक्छ गयवाद सफी मन ये दिहा नेने जानी-ाभ्य है दी मोगलांदी गुण दिदानी-ाभ्य है बड़ा समान थैंज घ के दर आरा इन्ना इस करके पाई तो का बड़ा अन्खी सूर्मा है भादर है मैं सादर राखों देतान को कहनदा मैं उदा सब तो बद सनमान करके सारे नन वद तन दे के तन खा दे के अपने कोले रखदा हां मैं जानदा है जदो किते जांग विच कोई काम पेंदा मौका होंदा सब तो बात जांग ओ लड़दा के हो के वड़यां वड़यां जांगां दे विच्चो मेंनू ओसने जेत दुआई है फते प्रापत होई ओसने कारन फुन है मोगल सांग चोगल उचा रहा है फेर चोगल ने मोगल नू फेर द्वारा गल शुरू कर लई चोगल बंदे हड़दे नीन हुंदे सो ने कैन लगा फेर द्वारा गल कीती ओस दे कन्ना वेच्च आप सब हा लावो एक बारा आपना दर्वार लालो सारे सूर में आनू बलालो टंग दसन लगपे अपने कोड़ों तब है अचानक लियो निकसाई आपनी अखनल देखके तो विश्वास करोंगे ना बंदा कही दंदा जे मेरे ते प्रोसानी ता अख्छा नड वेखला तेनु पता ही लग जूगा भी गल में सच्ची करदा कि चूठी करदा कहन दरबार लाला है दरबार विच बला के तलोके दे म्यार विच जो तलबार कडा के वेखला है तेनु पका पता लग जाएगा जो मैं गल कही है उसची है देखी परह होए जा सपाही जे हो जी पाई होएगी ओह जी तु देख लमेंगा तेनु आप जकीन आजाएगा जे करते गग काट की होए जे करके लकड़ दी तलवार होई फलाद दी ना होई देहो ना दर्ब बिनावकार सोए तेर जेड़ा तु तान दना पन्यार पे चांदी दे ना दई नौकरी तो बाहर कड़ दई ना रखी ओसनू नौकरी ते जे लोहा खडग परकाश जे लोहा जे खडग लोहे दा होया तेज तिखा आते करारा तो लेखो दंडज होय माम पास आँ जी ते चंक भी दीमें डिली चंक दीया तल वारास आइ मिनी दिना अलना पर यां हूया छादिया हूया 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 या चाहिदया शचत्र दी शेवा पाई शास्चतर पीर हान ना दी शेवा भी इनना दा सुथकार भी बड़े ते आन नाल रखना सो ए अनगेली नी कदे वास्ते भी करनी गात्रे बाली सिरी साबी यान माण के साफ करके यान चंगी तरा पवित्रता नाल उदी समाल करनी चाही दिया है कईयांदे एनना दिंगाल लगा हूंदा मैं आन्चों कल शिरी साबी नी नकल दी देगनू पो अगलो ओन लगे हैं एनने ट लड़ हूंदे या कई बंदे सो पाई ए ख्याल रखना कैन लगा जेतायन विजली दिल श्कोर मंगव चंकदी होई तिखी तारवाली होई एन बहुत वदिया खडग होई एन बहुत वदिया खडग होई तो लेहो दंड जे होई माम पास कंदे फेर ए शर्त है जो कुछ भी मेरे कोले मेनु दन लादी ए सजा लादी जो कुछ तानपदार्त जैदाद है ओस देव जनने चो मेरा सारा जबत कर लें इस करके मैं शर्त भी नाल रखदा हां सुनत मुगल के संसा पयो वड़े लोगे डिराजे हम देना ना थे कन कच्छे हम दे श्यान दा कथन सच्चा है कान कच्छे सन साथ संगजी ओस वागत्मान विच्छ शंका अगी शंका पौनी केड़ सवख अखा कमन ही शंका ता जिनु वचारे नू कोई पता नी हो ना देखो ले जाके शंका बदी परचार करो ना दा मन डोल जन्दा कच्छी शर्दा कच्छा विश्वास है साथ संग जी कच्छा दुद फोटी जन्दा ना येस करके ता करके मत और दुद बद दाके ने कोई प्रोसानी कदो फट जाए ये सित्रा कच्छी मत बाड़ा बंदा शेती डोल जन्दा शंका पौनी बड़ी सवक्री है ते शंका दासर भी हुंदा गलता शंका कडणी है शंका कडण दा काम नी हो रहे आज शंका पैदा करन वाले रस्ते लोक तुरे हुए ये मन मत ये हर गलते शंका पैर पैर ते शंका पैदा कर रहे है शंका पेदा करन दा मतलब की हूं दा खमजूर करना किसे का रविछ शंका पादेओ दुबदा पादेओ अटब रोदों फटके विकर जाऊगा उना दी शक्ति एकता सब कुछ तबाह हो जाओ यसे इतना पाई सिख्फ विछ शंका पाके इना नूं पाड़ देओ दुबदा पैदा कर देओ पंच दी शक्ती नू कमजोर करो बस ओ सरकारा कोणो ऐसे गलदाई पैसा लह रहे है के काउम नू कमजोर करन दी साधी डूटी है तुसी निश्चंत रहो असी बानी ते भी शंका पैदा करांगे रहते भी गुरुकिया प्रंप्रामा ते भी गुरतिहास ते भी सो ऐसली मुगल दे मन विच शंका आ गई मन जेडाना ओदे विच दृडता न रही डोल गया मन शंका वादी हो गया मोगल नोसे वागत अपना दर्वार लालया सारे सूर में सदले विच दीर भी बलालये सारे अंदे कोले तालावी खड़ग भी तलवारावी हन अपो अपने शस्तर लेके शपाही आ गई सूर में बैठे सैत त लोके पाही, जिथे पाही त लोका त लोके दे कोड़े सारे बैठ गए आले द्वाले, नहीं निरादर एसको होए अब मोगल सरदार मन विच सोच दा के पाही त लोके नू ऐस टंगनाल गल कमाना के अनखी सूर मा कोई ऐसी गल मेरे मुहून अनकल जाय के दा मन दुखी हो जाय, मननू चोट कर जाय कोई शब्द, मननू कोई सट न लग जाय, मननू कोई काना हो जाय मैं अपनी गल जेडी पूरी भी करल मा जो मनोर्त है, पर इदा आदर भी रह जाय, मान भी रहे, सनमान भी रहे, परीसवा देविच मैं चोगल दे आख्यां सिद्धाई कैदता, चोगल दी गल सची न होई, तलोके वरगा सूर मा एक वेरी गुसे चाहा के, अनक देविचा के, मेरा राज, मेरा दरबार छड के चले गया, मिननू ता, तलोके वरगा सूर मा थोडो मेलना पामे सौ मेरे कोडे होन पहरे ते र अनक दोके दा, मिर्दै विचार मुगल किया सोए, इर्दे विचे विचार कीती सोचेया, प्रतम खडगा ने जख्याच दिखायो, तरीका स्याने बंदे तरीके नाल, जुगती नाल बचन कर देए, ताहीं केंज भी गुर्म गांदी, मुजुर कांदी संगत करो, जिन्नी संगत होएगी जिन्ना साथ संगजी सोना अगदे थले अग जिन्नी सोने नू तपाएगी न उन्नी सोने थी खोट निकल दी है जना जिन्दगी देविच बन्दा संगत करदा, स्यानयां दी, गुण वनना दी, उनने बन्दा साथ संगती जीवन देविच कामजाब हो дан. कामजाबी जड़ेड़ी है, स्रेष्ट संगत जड़ेड़ी है, वो कामजाबी देष्छ बनुख नूँ पीचादन दी है और ता लग लग्क के जिंदगी दे हाज सा संग्जी क्टी जाके फेर बंदा किसे अन्जल नू हासल करदा ऐमेनी वंडियां बंडियां मंजलां हासल हो जन्दियां बढडियां कलना कालनियां प Asian ताह के ते जाके दुनिया देविच लोक अपनी मंजल नू अपने मरातवे नू हासल कर देयां। इस करके इन्हे सोट सोट के सम तुम पहला मुगल ने अपनी तलवार अपने म्यान देविचों कड के परीसवा विच दखाई। तोन दूसर को कह निकसायो। फिर क्या केंदा भी पाई या देखो मेरी तलवार किनी कीमती किनी सुंदर शस्तर है बड़ा तिखी तारवाला। सारे सूर में अपो अपनिया तलवारां वखाऊ। मैं सारे अंदे शस्तर चेक करने हैं। देखने हैं। के किसे कोले कुई माडा शस्तर तानी। सारे दखाऊ पर ही सवा देविच अपनिया तलवारां। सो सारे सूर में अपनिया तलवारां दखाऊ। कड के मैंना विच्चों। करो दिखाऊन अल्प महान। जेदे कोले चंगे तो चंगा शस्तर है महान है वो भी बखाऊ। जेदे कोले पाई कमजोर है माडा हो भी बखाऊ। बखाऊ सारे ही ता के पता लगे के मेरे सपाईयां कोले के हो जे शस्तर हान। सुनत मुगल ते डर्त ते लोके हुन होर ता किसे नू डर्नी सी पाई त लोका डर गया पैपीट हो गया मान विच मुगल दी गाल सुनके कह कहा माम खड़ ख बिलोके कहन लगा के मेरी तलवार नू वेख के मुगल की कहेगा मैं ता लकड़ दा लकड़ी पाई बैठा मेरे कोड़ सर्बलोदी ता है नि फलाद दा शस्तर ता है नि मैं ता लकड़ दा फ़ल बना के विच पाया हुया कै दूड़नी जी करपान पाई फिर दे बारों भी लकड़ाय मी अन करत जे ता है यव यह बहुआ है नि क्ई आो लकड़ सर्भा यह ना ते श्थ डिया गरी शफ लकड़ा उस्चछी दूसरे दे मान विच भी खिच ता फवे ना गुरू के बानेदी तो अटे शफ्तर दे का जा कित ते था डिणा नि- था जुड़ डीजरा फिर नगे डूढ़निया जिया लकड़ दिया वबाव पेड़े लगदे जाली जे सिख लगदे अभी एता कोई ना चो कोई सिखी दी आपपाई नी नह जरौंदी आज ताँ बडिया सुंदर सुंदर शुंदर सुरी साब हाँ, सानू मिल दिया, ते कोई मायादी भी हुन कमी नहीं है, तन बाबा महराद संग साभ जीदा तुसी चेतर देखो तेडा हुना दा असली चेतर है, साज संग जी उना देख जानने, पोथिया बादा खजानना, त जी उना दे चेतर विच्छों, उना देड़ा सुरी साभ अगला हिस्सा बहुत सुंदर ओसनू तियार किता हुया, दे दर्शन हुन दे है, म्यान देविच श्री साभ है लकड़ दा म्यान है, मेरा ख्याल है 12-13 इंच दी सुरी साभ हुना दे गात्रे हुई, ताम है गल कित है भी इड़े कही लोग है दंदे है पहले आता गात्रे सिरी साभ अखे पौंदे नहीं हूंदे सी, बाबा महराण संग साभ दीड़े गात्रे सिरी साभ देखो, वड़ी तेग भी और गात्रे पंजां कारां दा सिरी साभ भी, बाऊ सुंदर 12-13 इंच दावना दे महा पु कि दमाला सुफेद रंग दा हाथ विच सलोतर भड़या बड़ी मौज विच अनांद विच महापुर्ख बैठे यह बड़ी कुर्बानी उना सथ पुरशांदी तन बाबा महराद संग जी जिनन हिंदोस्तान दी अजादी दा मुड बनन विच उना दी कुर्बानी पहले दर् मुगल तब सात्गुर और सिम्रन करे जित्थे सेखनों कोई संक्ता होंदा ना शर्दावान सेख फिर अपने सत्गुरुनु चित्ते करदा होरनी किसे दी ओट लेंदा किसी कोई कोई मंद नमानी एक तूं संत बाबा जरनेल संग दी खालसा पे ड्रवाले जदों साज जी नरकतारियाने तेरा संग शिहीद करदते और पंथ विच्चों सादे पर आई होना दे मगर हाथ तो ओके पैगे हैं वोगों जथे संगाने कई वरी बड़ा नराश हो जाना ते महापुर्खा ने बड़े उत्शा विच एता आरना पड़ाया करनी सादा ते नमानेया द सारे एक विरी नहीं सादाते नमाने आगा तु ही है और कोई आसरा नहीं किसी ही कोई कोई मांजनमानी एक तु बड़ा प्रुसावना महापुर्खानु सी साथ संग जी अपने सत गुरु पे ताही उना ने दुनिया विच एड़ा वड़ा क्रिश्मा कर्व खाया लख्खान दी पाउज नाल अकल्ला मर्द जुड्या साथ संग जी सो इस करके सिख फिर गुरु सामनों जाद करदा जो दो सिख ते कोई मसीव ताउं दी ए मैं उपदेश आपको तरे महाराज मैं आप जी दे सारे उपदेश तो अडे चरना विचों जाके लेके तार्न कीते मान विच रहो आहंसता जी तरवार मैं तामार आज के मेरे तो जीव हत्या ना हो जाए तुसी कया दया करनी है जीव का आतनी करना हिंसक रहना हिंसा नी करनी पाव जीव का आतनी करना तामार तलवार पूनी शड़ती अपने आप ही फैसला लेलेया मन विच पैपीत होके अज सारी सबा विच मेरा परदा उगड़ जाना दुनिया ने वेख लड़ना है अब मेरी तुम करो सहाई ए गुरु अर्जन देव जी मेरी सहाई होके सहता करो अखे समेते जथा दुर्पती लाज बचाई है दुमें दौपर जोगदे विच दौपती दी लाज रखी सी मारा कपड़ कोटो सार इन ठके दूत ना पार वसंदी यह मारा दौपती दा पड़दा कजिया सी तुसी दौपर विच आप था इस रखा पड़दा सारी सवाव जैन करिश्मा करके विखाया जालम दौपती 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 करवाली सी बेखलो पर बंदे दे अंदर जदोना दुष्ट ताई ओंदिया कि ते तक गर जंदा बंदा कैंदा मामां दे तल लग दी सी मामां दे तल वड़े प्रादी तर्मस्पत्नी मां दे तल हुंदी है दुर्जोदन ने आडर हुक्म करदता के दुसासन जाके द्रोबतीनु बालां तो फड़के तु उके लिया परी सभा विचे दे बस्तरला के नंगी करदो एड़ा वड़ा जुलम एड़ा वड़ा साथ संधियत्या चार कदे ओड्रोनाचार्जवल देख दी है जिड़ा शस्तरविध्या द गुरु सी अबला वचारी कदे किरपाचारिया कुल गुरु वल वेख दी है कदे सौरे वल तृतराष्टर वल देख दी है कदे पानवा वल देख दी है कदे परदादेयां दी थांते पीशंपतामा उदे वल बेख दीया है कि एड़ेडे स्चाने बजुर्ग, एड़ेडे महातमा बेठेया है, कोई ता रोकेगा ना, कोई ने उठेया, हाथ जोड ले, अर दास किती सचे पाध्षा ना इस्तरी दा पती रखवाला ना, पती उद जित दा पाहिवाल है, हे सचे पाध्षा जपती भी मेरी एजित बचाउनली अगे नी आ रहे, एस तर्ती दा कोई मनुख नी डड़ा, मेरी रख्या, मेरी पत बचाएगा, हे परमात्मा, तू मेरी सहता कर, जदू इत्थे गल पाउंच जायना, सिद्क दी फेरी रब सहता करदा, साथ संग जी, हमें भी नी करदा हो, ओ देखदा भी तू लाला जोर अपना जिन्ना के तेरे कुलो लगदा, जदो तेरा सारा जोर लगके हम्ब हार के ठक गया, फेर मैं तेरी मदद करूंगा, तेरे मान वेचे कोई शंका न रहे, जबी फलाने ने मेरी मदद कर दे आवने शी तेनू प्रोसाद और लगदा, परमेश्यर ने कहनदे फेर, दरोपती पात टकी, और दोस्टान दी, जो मान पांदी, इच्छा शी पाप कर्म वाली व पूरी नी होई, तेम मेरी अब लाज रखीजा ए गृवर्ण दी, दोस्टान दी, सभा विच में भी कर गय मेरी भी लजया रखो सब आपकाय कर खड़क दिखीजाए यह लकड़ दिया हे गुरु अरजन देव जी मैं चू उठनी बोल्दा जीना दा मान गुरु दे चरनाच लवलीन होजन दा अपने परमेश्यर नालो आपने परमेश्यर नालो आपने कर दे सिखने अर्दास पगती दा साथ संग जी कोई तोड नी स्रिष्टी देवेट जिन्नी ताप त्याग साधना जब तप संतों श्रोमनी अर्दास साधन है वाहि गुरु दे बहुत नेडे लिजान दा साधन अर्दास पगती है मतले मेरी लजया रखो मेरी वी पातर रखो ऊमेश्यर नाहीं तहरें काठकर पान ये लखकर दी तलवार नो अज फलात ड़ा शस्तर बनादेयो जיה नाम बनायाता लखकर दी तलवार वेकके करह मुगल मेरी तब हानः ये मुगल मेरी हन्नी भी कर सकदा मारा जे इस गुनाद बदले मेनु मार भी सकदा सजाद होगा ना भी तूं वफादारी निन भाई तूं मौत दा हकदार है दूजा जे मारे नत परी सब देव चा अपमान भी सब तो बद मेरा ही होएगा मेरी इजत दिहानी हो जाएगी इजत खुष जाएगी अज मेरे कोड़ो इजत खुआ के बैठ जावांगा मन ही मन है मनाबत गुर को अनारया गुरु साब नूर दासां बेंतियां करके जोद्डियां हिर्दा कंब रिया ती इरजनिया डेवडे सूर में दे हिर्देवित जिदे ना तो वेरी कंब दे सान तब सत्गुर्न जदास बचारा अन मेरे सचे पात्षा जिदे चरनत अमरसर साब अरदास पॉंट गई गुरु साब कोले अरदास पॉंट न लग गयां देर थोड़ो लग दिया को रोक सकदा अरदास पॉंट गी मार अदे चरनत पचाउन वाला होवे पॉंट दी है एमी निक्या बिर्थी के देना होवे जन की अरदास जन बन के अरदास ही नहीं हुंदी पूरी कित्थों होवे बन जाए तप आइतलों के मंगू पॉंट भी जन दी है तो विचार एमान विच्त अन्गुरु अरजन देव जीने के मेरा सिक्ष है सानु याद कर रहा है पैस हाइक लाएन बारा तो संग जी चुटकी निलाई खेन निलाया उसे वगती मार पहुंच के सहता करन वास्ते पागत दी अपने प्यारे सिख दी जदो साथ संग जी ओना कले कले दी तलवार वेखी जन दा कोले सद के पाहित लोका उठनी रहा उनू शंका आगी मानवेच के क्यों नी उठदा जरूर कोई कारन है सारे अंदे वेख ले पाहित लोके ने मयान विच्चो नी कड़ी तेर मुगल लू कहना पया आप कहन लगा हे तलोके सरदार तू क्यों नी अपनी तलवार कड़ के मयान विच्चो बखाँदा तूं भी वखादे किस परकार को राखत पास किस तरह दा शस्तर तूं कोले रखदा है बदिया को तकमा कर है निर जास तेर कोले केडे तगमे वाली तलवार है तेरी तलवार होते केडे देश दी केडे फेक्टरी दी केडी कंपनी दी मोर लगी होई है जिमें साथ संग जी विलेटी देड़ शस्तर है उना ते विलेदिया मोर बहुँ सुंदर शस्तर बने अंगरे रिकाल दे विरले विरले सिंग कोले उना दे दर्शन हुंदे है बहुत ही ओदे विच गोनहन यू एरान्नी तुरकान्नी ये तलवारांदे नाम है तलवारांदे शस्तरांदियां वक्वा किस्मानू शस्तरांदे पार्खु डान दे है कहें लगा भी तेरे कोले केडे देश दी तलवार है केडा तगमा केडी मोर लगी होई है मैं भी देख लमा निर्णा करके कहत लोके तकमा गुर को पाई तलोका खड़ा हो गया कहना सरदार मेरे कोड़े मेरे गुरू दा तकमा मेरे कोड़े मेरे गुरू दी मोर है मेरी तलवार दे उत्ते लगी होई ता अनगुरू अर्जन देव डी दी मोर खड़ पर नहीं अपर को मेरे खड़ उत्ते किसे बंद यांदियां फैक्टरियां दी किसे देशां दे राजयां दियां राज ता नियांवच बणियां तलवारां दी मोर नहीं लगी होई सिखनूं भी मार अर खबर देदन दे पता लग देदन भी आगे तेरे कोले है प्रोषण होगया मार कोले खड़े है गुर अरजन देवजी कहनदा मेरे कोले means मेरे गुरुदी मोर है मेरी तलवार हुत्य φाव सचे पाध्शाजी दा नशान लगा होया है जी में गुर नंक साव ने जास साथ गुर्ने दीन समोही है सरदार जहोजी तलवार गुरु अर्जन देव जी ने मेनु दित्तिया हुन अपनी निना काल अपनी ता गई ना जव लग मेरी मेरी कर अपला काज एक नह सर आ जब मेरी मेरी मढ़ जाए ता प्रवकाद सवार आए एक आर्ज स्वार्दार अब जदो मेरी शड़ वे उनाचर ने ओस वगत कैन लगा मेरे सत गुरु ने जहोजी मेनु दित्तिया वहर ने कास दिखावाए तो ही कैना म्यान चो खटके ओही तेनु दखावांगा परीसवा वेच्च आखो पाई वाही गुरु पाई तलोके ने म्यान विच्चों वाही गुरु कह के तलवार कड़ी ते सजे हाथ विच फाल लई निकसे पयो प्रकाश उदारा इना प्रकाश हो गया सारे अंधिया खाँ चंदे आगिया सारी सवादे विच्च कर टोगिया बरुश प्रकाश मेंद तशे रसार कड़ी तोड़ रहे हैं तो इना जची अट्टे पयर बरत दी आज तो ड़ी शर्दा आत बिश्वाष्णो ए लोक्ताल हारे है बचो इना तो जिनना भी बचे छया है दलना कि Ve Guru दी शक्ति है एक गुरू दी करामात है इनु करामात है गुरू हे है पड़या करे समय है गुरू साव दी केर कवार दी तलवार वृहों चंकी जार्फ नाुञर शूर्ज चंक दे ignor ृ थार्थ एन्ही तिकन तारा आ शकेरी। नहीं अपर के एस बदहरी। मोगल ने वेखया के हो जी तलवार ता मेरे किसे भी सिलेख खाने चन। जित्धे शस्तर हुंदे या उन्हीं तोसे खाने विच कीमति वस्तुऑं भी हुं दियां तन भी हुंदा है, हीरे जवारात भी हुंदे है, कहने लाइसा सिले खाना था, मेरे पास भी ऐसा शस्तरनी है, जैसा पाइतलोके कोड़े है, मोगल अंदरों ता साथ, संग जी पाइतलोके लेह उदी पावना चंगी सी, माडी नी सी, शंका आगी, शंका उनी स्वाबक है, दूर होगी, मन शुद्ध हो गया, जेड़ा बंदा जान बुझ के मन विच कप्ट रखे न, ओ हुंदा इरखा लो, इरखा दा परेया होया, दवैश दा परेया होया, जे शंका आगी, दूर कर दती, मन साफ कर लो, बस ठीक है, जे फेर भी करोंगे, फेर पापीया आपा, सो एस करके, मोगल इनना प्रसन होया पाईतलोके ते, दुगना रोज करेयो ते सकाला, इनना अगेता तेनू पिजा दमडे, पिजा रुपे दंदा सी, आज तो तेनू सो दमडा रोड़ दा देया करांगा, दुगना रुजिना करदता है, इनना मन विच प्रसन होया, क्यूं होया, गुरु अर्जन देव जी दी किरपा, उना दा कृष्मा बाप्रिया है, दांड दयो तेस चुगल उदारा, मुख कारा कर वहर ने कारा, तो लोग के दे मान विच होर शर्दा गुरु दा, ए गुरु दी बख्षिष वे के सिख दा, होर विश्वास्ट दुगना चाउना वदना चाही दा, मान विच बहुती शर्दा होयी, किननेक दिना बाद सत गुरु दी दे चर्ना विच आय पाई दी, तन न के चर्णी परे हो, तन गुरु आर्जन देव शाबं दी, तन सचे पाथ चाई धी के देह, वह राग विच पाई शाब दी, तन इकलगी सत्गु डी दे शुक्रणी विच नेथ नितना विच जल चल गया, चर्णा ते टै गया, चर्णा विच पह गया, साथ गूर कहे हो चुन करके सभा मिच फर सतगुरु जीने बचन किता ज़े तों सारा प्रसंग पाइतलोका जीने सुनाया करन प्रणता अनिर भहे हो आखो संगत जी वाहिगुरू मारा कें दे तुँ दुद दुदे करन द एक वेरी तेरे तो गना हो गया पर तुँ दया करन्दा साधे चर्ना अंदे विच दिड़ा प्राण कीता सी पूरा नबादता सेख प्राण कर लवे पूरा नब जाए मारकेंदे तुँ प्राण नबालेया जो बचन कीता सी पूरा कीता सेर तोड क्यों ना होए तब गुरू सहाई तेरी गुरू साव क्यों ना सहता कर दे सिख गुरू दा बचन मान लवे गुरू क्यों नी सहता करेगा जरूर अपने सिख दी रख्या करेगा सहता करेगा गुर्बानी मान मान कमाई साथ संग दी आप पां कोई बचन कमाउन जोगे नी अपने नाम दी लजया रखलो माराज असी ता तो अड़ा कुई बचन मनन जो गे भी नी अईने असी माराज नीच तुछ बुद्धी दे माल कहां किरपई करेओ माराज साड़े उत्ते यही अपनता अरदास करनी अपने सद्गुरु कोले अपने कोले की दावा साथ संग जी कोई दावा ने ना सड़ कोले जाप है ना कोई सड़ कोले ताप है ना गुरुदी रहनी है यह ता जब तब संजमत अर्मना कमाया सेवा साधन जन्या हर्दाया को नान खाम नीच करमा सरन परे की राखो सरमा यहीं बेंतियां कर दे रहिया आप पे मारा साधी बां फड़न गे आप ही सहता करन गे सचे पात्षा मारा कें दे पाई देड़ा गुरू दे बचननू मन के मन बानी करके पाई कमोंदा है गुरू साब दी हमेशा ही सहता कर दे ओ सुते बख्षशा कर दे आए सगरे सिखन सुने ओ परसांग सारे आ सिखाने सारा परसांग सरी अमर सरसाग पाईत लोका दीदे मुखार बेंतों सुने आँ तन गुरु के शर्दा सांग, शाने शर्दा नलिको विरी चोके जाराइं संगता ने, तन गुरु अर्जन देव साब जी, तन गुरु अर्जन देव साब जी, तन गुरु अर्जन देव साब जी कह के सत्गुरानू नम्शकार किती, आपां भी नम्शकार करिये, पुल्ला चुकां खिमा करनिया, इतनी हाजरी परवान करने, मैं संगतनों बेंती करांगा हुन, दम्दमी टकसाल दे महान विद्वान, ग्यानी परविंदर पाल संग जी बुटर थोड़े मेंट वादे दर्शन करनगे, क्योंके अजे समा है, फेर अर्दास होएगी, शिर्मुख वाक्तों प्रांथ देग बरतेगी, गुरु माराधी दा सुखासन होएगा, उस तो प्रांथ, जो परोग्राम जलपानी लंगरदा होवे, उस उनुसार संगतने बेंती, परवंदक सिंगा अंदी परवान करने, सो मेरी इतनी हाजरी परवान करनी दासनी अग्या ले लेनी है, सो साथ संग जी मैं पाईसा पाईबल विंदर संग जी जो दंदमी टक साल दे साहित सदन दी बहुत वड़ी सेवा कर रहे है, तो अडे नगर दी सारी संगत प्रवंद कमेटी नगर पंचयत गरंथी साब जी मैं सम नहीं रोम रोम करके तन वाद करदां, तो अडे संगत दी क सेवा हुंदी है के शेज उननू जिनने महापुर्ख हूंदे है, सिंह सहबान हूंदे है, उननू लंगर शिकाउन दी सेवा पाईबल विंदर संग जी दी अगवाई विच पाड़ा नगर करदा, सो पाई तो सी वद चड़के लाकबन के वड़ी गनती देवच आके शेज उन दे शिदी समागमा मुचे सेवा समा लणी है, शेज उननू बद वद संगत ने पाउंच के दर्शन करनी है, शिहिदां दे चरना मुच हाजरी परनी है, मैं संत बाबा दर्शन संग दी कोड़ेवा, ज शेज दर बाबा सुलखन संग दी इम्रादपुरा पाई सुटा संग दी, सब दाई मैं रोम रोम करके तन वाद करदां, पुल्लां चुकां खिमा करनी है, तनी हाजरी परवान करनी, सगरे सिखन सुन्यों पर सांग तान गुरू कह शर्दा सांग वाहि गुरू धी का खाल सा, वाहि गुरू धी की करते हैं